Hello dear students, welcome again to my YouTube channel. Dear students, आज की video RBSE board class 12th English literature के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपको मिलने वाला है English literature का एक पेपर। स्टूडेंट्स, ये जो पेपर आप देख रहे हो सेम ऐसा ही पेपर आपको वार्षिक परीक्षा में देखने को मिलेगा और इसके अंदर जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस हाफ ईयरली एग्जाम के अंदर भी आपको देखने को मिल सकते हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे आप अभी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह की English literature से संबंधित और वीडियोस आप देखना चाह रहे हो तो बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स पेपर को। ये जो पेपर देख रहे हो सेम ऐसा ही एनुअल एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप देख सकते हो। सेम ऐसी इंस्ट्रक्शंस आपको मेन पेपर में मिलेगी। उसके बाद देखना स्टूडेंट्स, आपका जो पेपर होगा English literature का वो अलग-अलग सेक्शन के अंदर डिवाइड होगा। पहला जो सेक्शन है वो सेक्शन ए के रूप में है और सेक्शन ए के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। आंसर भी आप देख सकते हो। The sun shone whole at intervals due to cloud, ये ट्रीज जो पोएम है आपकी उससे लिया गया है, तो सही आंसर होगा सी। उसके बाद देखिए the mark in the mark on the wall was on the roof, तो अगला जो है ये the mark on the wall से लिया गया है, वॉज ऑन the roof सही इसको होगा इसका आंसर। अगला देखिए the rent that Bessie paid every month was in the currency of, ये टुमारो से लिया गया है, करेंसी ऑफ शिलिंग्स के रूप में थी ये। अगला देखिए the Havana River Hotel was a 20 storied building, I sell my dreams poem से लिया गया है। अगला देखिए the fence that divided the cottage was made of wood, tomorrow से लिया गया है। अगला देखिए the priest in the yellow yellowing photograph was said to have move to Evelyn, Evelyn से लिया गया है ये, मेलबर्न आएगा इसके अंदर। अगला देखिए lecture upon the shadow is a poem on love.
Next question, people pray for mercy, pity, peace and love when they are, यहाँ आ जाएगा अनहैप्पी। उसके बाद देखिए the scientific fiction is a result of industrial revolution आएगा यहाँ पे, ऑन साइंस फिक्शन से आया है। अगला, to get obedient workers and law abiding citizens we need to make educated people. Next है Coleridge is the poet of Kubla Khan. उसके बाद Shakespeare is the great hero of fame, ये शेक्सपियर 1630 से लिया गया है। उसके बाद देखिए आप फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे, आप अच्छे से देख सकते हो एक एक को। फिल इन द ब्लैंक्स के बाद जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 30 टू 40 वर्ड्स वाले होंगे, आप देख सकते हो। ये क्वेश्चंस पिछली बार एग्जाम में पूछे गए थे, हो सकता है इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस हाफ ईयरली एग्जाम में आ जाए और कुछ एक पर्सन आपको मेन एग्जाम में भी मिल जाए, लेकिन आपको इस पेपर को देख करके एक आइडिया लग जाएगा कि आपका जो मेन पेपर आने वाला है वो किस तरह का होगा। तो क्वेश्चन नंबर 8 से लेकर के आगे तक आप देखिए, जो भी क्वेश्चन दे रखा है उसके आगे उस चैप्टर का नाम दे रखा है। सेक्शन बी देखिए, एक पैसेज दिया है, पैसेज के नीचे दो क्वेश्चन दे रखे हैं, दो दो नंबर के हैं, तो आप देख सकते हो, आपको ये करना होगा। उसके बाद 30 टू 40 वर्ड्स में है ए टाइगर फॉर मालगुडी से, टाइगर फॉर मालगुडी से क्वेश्चन नंबर 21, 22 और 23। उसके बाद देखिए एक पैसेज दे रखा है क्वेश्चन नंबर 24 में, पैसेज को आपको अच्छे से पढ़ना है और उसके नीचे दिए गए क्वेश्चंस को करना होगा। उसके बाद देखिए आपको पोएम का स्टेंजा दे रखा है और स्टेंजा पढ़ करके पोएम ही दे रखी है, पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं। अब सेक्शन सी देखिए students, write short notes any two of the literary terms in about 50 words each. तो स्टूडेंट्स सबकी बार जो चेंजमेंट हुआ है उसमें यह हुआ है कि 2 की जगह 3 आपको करना होगा। 4 आपको दिए होंगे लिटरेरी टर्म्स और 4 में से 3 करने होंगे 2 की जगह। उसके बाद देखिए 80 से 100 वर्ड्स वाले क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 27 जिसमें ऑप्शन वाला प्रश्न भी है और 28 में भी ऑप्शन वाला क्वेश्चन है। तो इस तरह से 29 और 30, 30 में देखिए ऐसे आएगा 150 वर्ड्स में और 31 में क्या आएगा, रिपोर्ट आएगी, रिपोर्ट ऑप्शन में स्पीच। तो स्टूडेंट्स इस तरह का पेपर आपका वार्षिक का रहने वाला है। उम्मीद है आपने अच्छे से इस पेपर को देख लिया होगा। अगर आपको English literature की और वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। Thank you for watching.